नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 6 November 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज हिंदू के तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे, आज सैटरडे है। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे जो भारत बायोटेक की वैक्सीन है Covaxin, अब इसको WHO का अप्रूवल मिल गया है। दूसरे नंबर पे हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे इंडिया को अलग से एक Climate law की आवश्यकता है। तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे WTO की मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज होगी इस महीने के अंत में, तो कौन-कौन से इश्यूज पर चर्चा होनी जरूरी है। लास्ट में केस स्टडी के थोड़े से हमारे जो बेसिक्स बाकी थे उन्हें भी हम कंप्लीट कर लेंगे। इसी के साथ केस स्टडी के सारे जो बेसिक्स हैं वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे। अब एक अच्छी केस स्टडी आप लिख सकते हो। आगे फिर आगे के जो सेशंस होंगे हम कुछ केस स्टडीज डिस्कस करेंगे। बेसिक्स को कवर करना जरूरी था जो कि इस सेशन से अब आपके बेसिक्स केस स्टडी से संबंधित कंप्लीट हो जाएंगे, वो हम चौथे नंबर पर डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल Covaxin को WHO का अप्रूवल मिलने से संबंधित है। आप GS paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, WHO ने अब आखिरकार 20 वीक्स के बाद Covaxin को अप्रूवल दे दिया है। Covaxin जो वैक्सीन है कोविड नाइन्टीन के प्रिवेंशन के लिए, इसे भारत बायोटेक प्लस ICMR यानी Indian Council of Medical Research ने मिलकर डेवलप किया था। इंडिया में तो जो ड्रग रेगुलेटिंग अथॉरिटीज हैं उन्होंने काफ़ी जल्दी Covaxin को अप्रूवल दे दिया। इवन तब तक थर्ड स्टेज का जो डेटा है वो भी पब्लिक डोमेन में सामने नहीं आया था, उससे पहले ही इंडिया की ड्रग रेगुलेटिंग अथॉरिटीज ने Covaxin को अप्रूवल दे दिया। बट WHO ने लंबा समय लिया। जबकि देखो दूसरी तरफ जो कोविशील्ड वैक्सीन है ना, मतलब मेन तो एस्ट्राजेनेका वैक्सीन है, उसका इंडियन वर्जन है कोविशील्ड। कोविशील्ड को WHO ने अप्रूवल दे दिया सिर्फ चार हफ्तों के अंदर अंदर, जबकि Covaxin को अप्रूवल देने में ट्वेंटी वीक्स का समय लगा। ये देखो हैरानी वाला इसलिए भी है, भारत बायोटेक की ऑलरेडी काफी सारी वैक्सीन्स को WHO से अप्रूवल मिला है और भारत बायोटेक कोई नया खिलाड़ी नहीं है, एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी है। भारत बायोटेक को यह भी पता है कि WHO से किसी वैक्सीन को अप्रूवल दिलवाने के लिए क्या-क्या चीजों की आवश्यकता होती है, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, और भारत बायोटेक वालों का कहना है हमने उन सभी रिक्वायरमेंट्स को पूरा किया था। तो फिर WHO को यह क्लैरिफाई जरूर करना चाहिए उन्हें इतना समय क्यों लगा Covaxin को अप्रूवल देने में। अब देखो, चूंकि Covaxin को अप्रूवल दे दिया गया है, इसका फायदा क्या होगा? फायदे देखो इसके काफी सारे होंगे। इंडिया में बहुत सारे लोगों को Covaxin का टीका लगा है, वो दूसरे देशों की यात्रा पर जाना चाहते थे, लेकिन उनका वैक्सीन सर्टिफिकेट मान्य नहीं था क्योंकि अभी तक WHO ने Covaxin को अप्रूवल नहीं दिया था। लेकिन अब Covaxin को अप्रूवल मिलने के बाद उनका वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट मान्य होगा, वो दूसरे देशों की यात्रा पर जा सकेंगे। मतलब बहुत कम देशों ने Covaxin को मानना स्टार्ट किया था, जैसे कुछ दिनों पहले की बात है ऑस्ट्रेलिया ने मानना स्टार्ट किया था, लेकिन अब सभी देशों को Covaxin का सर्टिफिकेट मानना पड़ेगा।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज देखो, अभी तक आगे हम WTO के आर्टिकल में डिस्कस भी करेंगे, अभी तक ना वर्ल्ड में खास करके गरीब देशों में बहुत कम लोगों को Covaxin इसके कोविड नाइन्टीन के टीके लगे हैं, क्योंकि वो देश अफोर्ड ही नहीं कर पाते और वैक्सीन की अवेलेबिलिटी भी नहीं है। लेकिन अब चूंकि Covaxin को भी अप्रूवल मिल गया है तो ज्यादा टीके अवेलेबल होंगे वर्ल्ड के विभिन्न कंट्रीज में कोविड नाइन्टीन से प्रिवेंशन के लिए। कोवैक्स जो एक फैसिलिटी है गरीब देशों को टीके दिलवाने के लिए, तो इस फैसिलिटी में भी अब इंडिया ज़्यादा वैक्सीन्स को कंट्रीब्यूट कर सकेगा Covaxin के अप्रूवल मिलने के बाद। लेकिन देखो यहाँ पे एक चिंता की बात भी है। चिंता की बात क्या है, देखो पहले ना भारत बायोटेक वाले ने बड़े-बड़े वादे किए थे। वादे ये थे कि हम जुलाई के महीने में इतनी वैक्सीन्स आपको देंगे, अगस्त के महीने में इतनी देंगे, सितंबर के महीने में इतनी देंगे, अपनी जो मैन्युफैक्चरिंग लाइन है उसे हम और ज़्यादा मजबूत बना देंगे। लेकिन भारत बायोटेक वाले ऐसा कुछ भी नहीं कर सके हैं। उन्होंने जो वादे किए थे ना, उतनी वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को इंक्रीज नहीं कर सके हैं। अभी तक हमारे देश में 107 करोड़ टीके लगे हैं और 107 करोड़ में से सिर्फ 12% टीके जो हैं वो Covaxin के लगे हैं, बाकी तो सारे को, कोविशील्ड के लगे हैं। तो भारत बायोटेक ना अपनी मैन्युफैक्चरिंग लाइन को अभी तक मजबूत नहीं बना सका है। तो फायदा तभी होगा वर्ल्ड के दूसरे देशों को Covaxin का जब भारत बायोटेक अपनी मैन्युफैक्चरिंग लाइन को मजबूत बनाता है और Covaxin के ज्यादा टीके प्रोड्यूस होते हैं। लास्ट में राइटर ये भी बोलते हैं, देखो अब कम से कम डेटा ये शो करता है कि Covaxin जो है वो एक इफेक्टिव वैक्सीन है। डेटा बताता है कि Covaxin जो है वो जो सीवियर कोविड नाइन्टीन है ना उसके उसको रोकने में 93% इफेक्टिव है और कोविड नाइन्टीन का जो एक वेरिएंट है डेल्टा वेरिएंट, उसके अगेंस्ट 65% इफेक्टिव है कोवेरिएंट। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया Covaxin को WHO का अप्रूवल मिलने से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के लिए अपने एक अलग से Climate law की आवश्यकता से संबंधित है। आप GS paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? कंटेस्ट देखो आपको पता है अब इंडिया ने नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस में अपने जो टारगेट्स हैं उनको अपडेट कर दिया है। हमने पिछले 2-3 दिनों में क्लाइमेट चेंज से संबंधित आर्टिकल्स डिस्कस किए हैं और अब हमने 2070 में नेट जीरो कार्बन के टारगेट को भी रख दिया है, यानी 2070 से पहले हमें नेट जीरो कार्बन के टारगेट को अचीव करना है। बट राइटर कहते हैं इंडिया के पास देखो अपना अलग से कोई स्पेसिफिक Climate law नहीं है। हमारे देश में अभी काफी सारे कानून तो हैं, जैसे environmental protection act 1986, air prevention and control of pollution act 1981, water prevention and control of pollution act 1974। लेकिन देखो क्लाइमेट का मतलब सिर्फ पानी और हवा से नहीं है, मतलब एक ऐसा कानून जो सब कुछ कवर करे, जो साइक्लोन के इंपैक्ट को कवर करे, जो फ्यूचर क्लाइमेट इंपैक्ट को रिड्यूस करने की दिशा में काम करे, ऐसा कोई स्पेसिफिक कानून हमारे देश में नहीं है। ये जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है ना, ये क्लाइमेट के वायलेशन को रोकने में सक्षम नहीं है। इस एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के क्लास 24 में ये लिखा हुआ है इफेक्ट ऑफ अदर लॉज। मतलब देखो, कोई ऐसा एक्शन जो दो कानूनों के तहत वायलेशन है, मतलब जैसे देखो किसी ने पेड़ काट दिया, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत भी वायलेशन है और कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत भी वायलेशन है, तो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट तो नलीफाई हो जाएगा, लेकिन जो दूसरा कानून है ना, for example code of criminal procedure के तहत भी पेड़ काटना क्राइम है, तो इसी के तहत मुकदमा चलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो ये हुआ कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट और दूसरे कानूनों में जब टकराव होगा तो दूसरा कानून प्रिवेल होगा और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट जो है ये अंडरमाइन हो जाएगा, यानी ये कानून जो है वो कमजोर भी है। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं, हमें देखो क्लाइमेट एक्शन जैसे एडेप्टेशन, मिटिगेशन, इन सबको इंटीग्रेट करने की आवश्यकता है। एडेप्टेशन और मिटिगेशन का क्या मतलब होता है, मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। जैसे देखो अभी कोस्टल इलाकों में लोग रहते हैं, अब वहां पे बारिश पहले की अपेक्षा कर ज्यादा होने लगी है या फिर कोस्टल एरिया जो है वहां पे लहरें ज्यादा फ्रीक्वेंसी से आने लगी हैं। तो एक तो एडेप्टेशन का मतलब यह है कि कोस्टल एरियाज में जो लोग रहते हैं इस नए नए फेनोमेनन से अब एडजस्ट कर रहे हैं। उन्हें पता है कि हाँ इस महीने अगस्त के महीने में लहरें बहुत तेज आएंगी कोस्टल इलाकों में, तो उस महीने अपने घर बार को छोड़ के थोड़ा आगे चले जाना है, बस उसी महीने की दिक्कत है, बाद में वापस आ जाना है। ये क्या हो रहा है, यहां पे हो रहा है एडेप्टेशन, मतलब क्लाइमेट चेंज के जो नेगेटिव इंपैक्ट है ना उससे आप एडेप्ट कर रहे हो, एडजस्ट कर रहे हो कि जो कुछ हो रहा है अब होगा ही, एडजस्ट करने की जरूरत है। और मिटिगेशन का क्या मतलब है? मिटिगेशन मतलब देखो जैसे एमिशंस हो रहा है और इसके कारण जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, एमिशंस को कम करना ताकि क्लाइमेट चेंज कम हो, यह मतलब होता है मिटिगेशन का। तो हमें ना दोनों को साथ लेके चलने की आवश्यकता है। राइटर कहते हैं देखो सिर्फ कार्बन इंटेंसिटी को कम करना, एनर्जी रिसोर्सेज को चेंज करना, अभी फॉसिल फ्यूल से ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो रिन्यूएबल सोर्सेज से ज्यादा प्रोड्यूस करना, सिर्फ ये मतलब नहीं है कॉम्प्रिहेंसिव क्लाइमेट एक्शन का। अगर आपको कॉम्प्रिहेंसिव क्लाइमेट एक्शन लेने हैं ना, उसमें बहुत सारी चीजें आएंगी, जैसे इकोसिस्टम जो खराब हो गया है उसे रिस्टोर करना, और नेचुरल हैजार्ड्स जैसे हिमालयाज में अब भूस्खलन ज्यादा होने लगे हैं तो इसे कम करना, कार्बन सिंक को इंक्रीज करना ताकि जो एमिशन ज्यादा होता है उसे ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्ब किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल पेड़ ज्यादा उगाना, इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो इंडिया की सिचुएशन जो है काफ़ी वीक है और इंडिया में क्लाइमेट चेंज को इस प्रकार से टैकल किया जाए कि यूं नहीं कि क्लाइमेट चेंज को टैकल करते करते गरीबी बढ़ जाए, क्योंकि इंडिया में गरीबी काफ़ी ज़्यादा है। और क्लाइमेट चेंज को आपको इस प्रकार से भी एड्रेस नहीं करना है कि इकोसिस्टम को नुकसान पहुंचे। राइटर एक स्पेसिफिक सिचुएशन की तरफ ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। जैसे देखो इंडिया का अब एक टारगेट ये है 2030 से पहले 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करनी है। रिन्यूएबल एनर्जी मतलब सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी। लेकिन देखो दिक्कत ये है जब रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, जैसे मान लीजिए आपने विंड इक्विपमेंट्स इंस्टॉलिश किए, तो उनमें उलझ के ना, तारों में उलझ के काफी बार क्रिटिकली इंडेंजर्ड जो बर्ड्स है ना, जैसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, इनकी डेथ हो जाती है। तो ऐसी सिचुएशन पे भी ध्यान देने की आवश्यकता है कि क्लाइमेट चेंज को आप एड्रेस करो तो इससे जो वाइल्ड लाइफ है वो भी नष्ट ना हो। ये प्रॉब्लम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हमने पहले भी एक आर्टिकल में डिस्कस की थी। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जो डेथ हो जाती है तारों में फंस के। तो राइटर कहते हैं जब देखो हमारा जो नया क्लाइमेट कानून बने देश में, ये दो एस्पेक्ट्स को जरूर कवर करें। एक तो देखो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश हो जो कि क्लाइमेट चेंज संबंधित हमारे जो एक्शन प्लान्स हैं उन्हें मॉनिटर करें। जैसे हमारे जो एक्शन प्लान्स हैं ना कि 2030 से पहले हम 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे, ये हमारा एक्शन प्लान है। तो इसको मॉनिटर करने के लिए अलग से एक इंस्टीट्यूशन बनना चाहिए जिसका नाम हो सकता है कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज, जिसके पास पावर हो इंडिया के क्लाइमेट एक्शन प्लान को ओवरसी करने की, मतलब देखरेख करने की, और उसको इंप्लीमेंट करवाने के लिए गाइडलाइंस इशू करने की भी पावर हो कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज के पास में। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं इस कमीशन के पास कोई ऐसी जुडिशियल पावर भी हो सकती है। जैसे देखो काफी बार ट्रिब्यूनल के पास सिविल कोर्ट की पावर्स होती हैं, कोई ऐसी जुडिशियल वो बॉडी होती है, उसी प्रकार की पावर्स इसी इस कमीशन के पास भी हो सकती हैं। और इस कमीशन को असिस्ट किया जाए, इस कमीशन की मदद की जाए एक टेक्निकल कमेटी के द्वारा। टेक्निकल कमेटी जो है इस कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज की मदद करेगी ताकि ये कमीशन आसानी से अपने फंक्शंस को परफॉर्म कर सके। देखो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हमारे देश में बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस या फिर एजेंसीज ऐसी हैं जिनके फंक्शंस के कारण क्लाइमेट चेंज पर इंपैक्ट पड़ता है। इंपैक्ट पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो ऐसी एजेंसीज और इंस्टीट्यूशंस को गाइड करने में ये technical committee commission on climate change की मदद कर सकती है। और कैसे इफेक्टिव साबित होगा ये कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज? देखो एग्जांपल देते हैं writer. Bureau of energy efficiency आपको पता है जो इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम्स है ना उनको रेटिंग देता है, स्टार रेटिंग देता है कि कितनी एनर्जी एफिशिएंसी है इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम्स में। लेकिन देखो इलेक्ट्रॉनिक्स के अलावा जो दूसरे प्रोडक्ट्स हैं उनको भी किसी ना किसी प्रकार की रेटिंग देने की आवश्यकता है ना कि वो कितने क्लाइमेट फ्रेंडली हैं। तो यहां पे एक लैकुना है। तो कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज जो है वो ऐसे ऐसे लैकुनास को, ऐसी ऐसी कमियों को, ऐसे ऐसे जो लूप होल्स हैं उनको भर सकता है। एक और एग्जांपल, जैसे दिल्ली में प्लास्टिक बैग पर बैन लगा, फेल हो गया पूरी तरह से। क्यों? क्योंकि अल्टरनेटिव ही नहीं है कोई। मतलब पॉलीथीन के बजाय और क्या इस्तेमाल करें कंज्यूमर्स या फिर दुकानदार जो हैं, वो अभी तक सरकार सामने नहीं ला सकी है ऐसा कोई अच्छा अल्टरनेटिव। और दिल्ली ने बैन कर दिया, पड़ोसी राज्यों में बैन हुआ नहीं पॉलीथीन, तो फिर इफेक्टिव हुआ ही नहीं दिल्ली में जो प्लास्टिक यूज पर बैन लगा था, या तो सारे जो आसपास के पड़ोसी स्टेट्स हैं वो भी बैन करते। तो कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज जो है वो बड़े लेवल पर इन चीजों को सोचेगा, क्योंकि क्लाइमेट चेंज की जो समस्या है ना वो एक स्टेट के बस की बात नहीं है। ये कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज बड़े लेवल पर सॉल्यूशन लेके आएगा और बड़े स्केल पर विभिन्न स्टेट्स के बीच में कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करेगा कि कैसे क्लाइमेट चेंज से निपटा जाए, कैसे इनोवेशन लाई जाए, प्लास्टिक के यूज को अगर बंद करना है तो अल्टरनेटिव क्या हो सकता है, इन सब चीजों पर ध्यान देगा ये कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज। इसके बाद दूसरा एस्पेक्ट याद कीजिए, पॉइंट क्या था कि क्लाइमेट लॉ अगर हमारे देश में बने तो दो एस्पेक्ट्स कवर हों, एक तो कमीशन फॉर क्लाइमेट चेंज बने, अब बारी आती है दूसरे एस्पेक्ट की। हमारे देश में देखो शॉर्ट टर्म के लिए, मीडियम टर्म के लिए और लॉन्ग टर्म के लिए एक लाइबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम होना चाहिए। क्या मतलब है इस लाइन का, सिंपल भाषा में समझते हैं। जैसे देखो हमारे देश में जो नेशनल क्लाइमेट चेंज प्लान है ना, ये लीगली इन्फोर्सेबल होना चाहिए। अभी सरकार क्या करती है, सिर्फ गाइडलाइंस जारी कर देती है कि देखो हम इतना जो है एमिशन है वो कम करेंगे। सरकार हो सकता है कि जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं उनको लिए गाइडलाइंस जारी कर दे, और भी मतलब जो इंडस्ट्रीज हैं, फैक्ट्रीज हैं उनके लिए गाइडलाइंस जारी कर दे, लेकिन सिर्फ गाइडलाइंस जारी करने का कोई फायदा होता नहीं। इनको लीगली इन्फोर्स सरकार को करवाना चाहिए कि आपने इससे ज्यादा एमिशन किया या फिर आपके इस एक्शन से एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा, तो ये कार्रवाई आपके ऊपर होगी। जिसे राइटर एग्जांपल देते हैं, 2013 में ना उत्तराखंड के पौड़ी में फ्लड्स आई थी। क्यों आई थी? श्रीनगर जो डैम है उत्तराखंड में, मतलब कश्मीर के श्रीनगर को इससे मत जोड़िए, श्रीनगर डैम है एक उत्तराखंड में, उस डैम के गेट्स के ओपन होने की वजह से मेन तौर पर यह जो फ्लड है पौड़ी में उत्तराखंड में आई थी। तो काफी सालों तक केस चलता रहा कोर्ट में, जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है वहां पर, क्या ये एक्ट ऑफ गॉड है, मतलब भगवान की मर्जी से ये फ्लड्स आई थी या फिर ये इंसान की गलती है। आखिरकार जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है उन्होंने अपना वर्डिक्ट दिया कि अलकनंदा जो हाइड्रो पावर कंपनी है जो डैम को मैनेज कर रही थी, उनके कारण ये फ्लड्स आई, मतलब उन्होंने गेट ओपन कर दिया। दूसरे भी फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे, बारिश तेज आ रही थी, लेकिन गेट ओपन होने के कारण जो फ्लड है वो इंटेंसिटी बढ़ गई, या फिर यूं कहें मेजर रीजन यही था फ्लड आने का। तो 9 करोड़ रुपए डैमेज दिए जाएं, ऐसा आदेश नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने अलकनंदा हाइड्रो पावर कंपनी को दिया। लेकिन फायदा क्या इस चीज का, मतलब डिजास्टर तो आ गई ना, फ्लड तो आ गई, 9 करोड़ से क्या बनता है, जान माल का नुकसान हुआ, उसकी भरपाई कौन करेगा? 9 करोड़ से तो माल की भरपाई भी नहीं होगी, मतलब प्रॉपर्टी का भरपाई जो है वो भी नहीं होगी। तो क्लाइमेट कमीशन जो होगा वो इस प्रकार की जो बड़ी बड़ी नेग्लिजेंस होती है ना, उसे रोकने में सफल साबित होगा। वो प्रॉपर गाइडलाइंस पहले से जारी करके रखेगा, कब आप जो डैम है उसके गेट्स ओपन कर सकते हो, कब नहीं कर सकते हो। इन छोटी से छोटी बारीक से बारीक चीजों पर यह कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज ध्यान देगा। तो एक culture of liability and accountability बनना चाहिए क्लाइमेट चेंज के डोमेन में भी हमारे देश में। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया क्लाइमेट चेंज से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल WTO से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो WTO की 12वीं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस की मीटिंग ऑर्गेनाइज होगी जेनेवा स्विट्जरलैंड में। वैसे देखो ये मीटिंग, ये मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस 1.5 साल पहले कजाकिस्तान में ऑर्गेनाइज होनी थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन की महामारी के चलते नहीं हो सकी। तो ये जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज होगी स्विट्जरलैंड के शहर जेनेवा में, ये ऐसे समय में ऑर्गेनाइज होगी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो कोविड नाइन्टीन के चलते ग्लोबल इकोनॉमिक सिचुएशन खराब हुई थी, लेकिन अब फिर से ग्लोबल इकोनॉमिक सिचुएशन इंप्रूव हो रही है। जैसे देखो 2021 में ग्लोबल ट्रेड वॉल्यूम्स एक्सपेंड हुए बाय 11%, 2022 में बाय 5%, यानी ट्रेड वॉल्यूम्स जो हैं अब प्री कोविड ईरा जैसे ही पहुंच जाएंगे। एक खास बात यह है, अभी तक देखो इंडिया में जो डोमेस्टिक डिमांड है वो इंक्रीज नहीं हुई है, लेकिन एक्सपोर्ट इंडिया का बूस्ट हुआ है। तो इंडिया की जो इकोनॉमिक सिचुएशन इंप्रूव हो रही है ना, उसमें ट्रेड का इंपॉर्टेंट रोल है, एक्सपोर्ट का इंपॉर्टेंट रोल है। लेकिन देखो जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस की मीटिंग ऑर्गेनाइज होगी ना, ये मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होगी, इसमें काफी सारे इश्यूज पर चर्चा होगी, लेकिन जिन पर होनी चाहिए उन पर ज्यादा नहीं होगी। जैसे सबसे बड़ा इशू तो आईपीआर का है। आपको पता है जब महामारी आई थी ना, तो इंडिया और साउथ अफ्रीका ने मिलके WHO के सा, ये सामने एक अप्रूवल रखा था, सॉरी WHO बोला मैंने, WTO के सामने एक अप्रूवल रखा था कि कोविड नाइनटीन की जो वैक्सीन है या फिर दूसरे इक्विपमेंट्स हैं, जो भी टूल्स हैं, उनके लिए ना ये पेटेंट वगैरह लागू ना हो। क्योंकि देखो अगर मान लीजिए किसी कंपनी ने कोविड नाइनटीन की वैक्सीन डेवलप की है तो उसकी तो मोनोपोली हो गई ना, तो इससे तो गरीब देशों को वैक्सीन मिलेगी ही नहीं। तो इस पे जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है ना, उनको आप वेव ऑफ कर दो, ऐसी एप्लीकेशन डाली थी इंडिया और साउथ अफ्रीका ने मिलके। शुरू में तो ये जो डेवलप कंट्रीज थे इन्होंने बड़ा विरोध किया कि नहीं नहीं ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि डेवलप कंट्रीज की कंपनीज ही मेन तौर पे तो देखो वैक्सीन डेवलप करती हैं। तो इन डेवलप कंट्रीज को ये लगा जैसे यूरोप के देशों को और यूएसए को कि कहीं आईपीआर माफ कर दिया तो हम हमारी कंपनीज को इससे नुकसान होगा, इवेंचुअली हमको इससे नुकसान होगा। लेकिन जब काफी क्रिटिसिज्म हुआ तो बाइडन ने बोला कि हाँ इस दिशा में हम कुछ काम करेंगे। तो लगा कि जैसे एक उम्मीद की किरण जगी है कि अब जाके जो ये कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन्स वगैरह हैं इन पे पेटेंट्स लागू नहीं होंगे, इन पर आईपीआर लागू नहीं होंगे। बट अभी तक तो देखो इस पे कोई एक्शन नहीं लिया जा सका है और अभी सिचुएशन जो है वो काफ़ी ख़राब है। मतलब स्टेटिस्टिक्स ये बताते हैं कि लो इनकम कंट्रीज में अभी सिर्फ चार पॉइंट एक परसेंट लोगों को एक डोज लगी है, यानी एक टीका लगा है। और अफ्रीका के देशों में देख लीजिए, एशिया के देशों में देख लीजिए, सिचुएशन अभी भी काफ़ी ज़्यादा खराब है, इतने ज़्यादा टीके लोगों को लगे नहीं हैं कोविड नाइन्टीन के। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं नेक्स्ट इशू है फिशरीज का, इस पे समाधान निकलने चाहिए। जैसे देखो चाइना जैसे जो देश है ना वो फिशरीज पर काफ़ी सारी सब्सिडीज देते हैं, जिस वजह से चाइना के जो मछुआरे हैं बहुत ज़्यादा मछली पकड़ लेते हैं और मछलियों का जो ब्रीडिंग साइकिल है वो डिसरप्ट हो जाता है, जैसा कि ट्रॉलर्स के कारण होता है। जबकि देखो इन पर सब्सिडीज बंद होनी चाहिए, फिशरीज पर सब्सिडीज बंद होनी चाहिए, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भी जरूरी है। लेकिन जो ड्राफ्ट तैयार किया गया है ना इस मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में डिस्कस करने के लिए, वो देखो अनबैलेंस्ड है। देखो एक चीज पर यहां पे ध्यान देने की आवश्यकता है, बड़े फिशरमैन को जो सब्सिडी मिलती है ना, जिसका वो गलत इस्तेमाल करते हैं, वो सब्सिडी बंद होनी चाहिए। लेकिन जैसे देखो छोटे-छोटे मछुआरे हैं, छोटे-छोटे फिशरमैन हैं जो सब्सिडीज की सहायता से सिर्फ अपना जीवन यापन चला पाते हैं, उनको सब्सिडी देना बंद करना ये इसका औचित्य बनता नहीं है। खास करके इंडिया में बहुत सारे छोटे-छोटे मछुआरे हैं जिनको सब्सिडी मिलती है, चाहे नाव के लिए सब्सिडी मिलने की बात हो या फिर नेट के लिए सब्सिडी मिलने की बात हो, वो सब्सिडी बंद करने की आवश्यकता नहीं है। तो देखना यह होगा कि मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में इस इश्यू को ठीक से अब टैकल किया जाता है या फिर नहीं किया जाता। इसके बाद देखो तीसरा जो इशू है ना जिस पर ध्यान देने की आवश्यकता है वो ग्लोबल मिनिमम टैक्सेस वाला है। देखो अब ओईसीडी जो है एक एग्रीमेंट तक पहुंच गया है कि पंद्रह परसेंट कम से कम कॉर्पोरेट टैक्स हर एक देश में जरूर होना चाहिए और अभी तक एक सौ छत्तीस देशों ने इस बात को मान लिया है, इस एग्रीमेंट में पार्टी बनी है। बट देखो WTO में जो मेजर कंट्रीज हैं उनका ज़्यादा जो फोकस है वो इस एग्रीमेंट पे ना होके इस, इस इशू पर है कि कैसे ई कॉमर्स फर्म्स को एक्सपेंड किया जाए। देखो देखो जो यूएसए जैसे देश है ना, जिनकी ये अमेजोन जैसी कंपनीज हैं, ये तो यही चाहेंगे ना कि हमारी जो ई कॉमर्स कंपनीज हैं उनकी जो रीच है वो अंधाधुंध हो, उनको कोई ना रोके, उनका वो डेटा भी ले जाएं दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज से। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो ये चाहते हैं कि इन ई कॉमर्स फर्म्स पर लगाम लगनी चाहिए। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट इशू है जिस पर डिस्कशन होनी चाहिए, जिसको एड्रेस करना जरूरी है डेवलपिंग कंट्रीज के पर्सपेक्टिव से। अब देखना ये होगा जो ये मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस की मीटिंग होगी इसमें ये सारे जो इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, चाहे वो फिशरीज पर सब्सिडी देने का इशू हो या फिर ई कॉमर्स से संबंधित इशू हो या फिर कोविड नाइन्टीन के लिए जो वैक्सीन्स हैं उनके लिए आईपीआर को वेव ऑफ करने का इशू हो, इन इश्यूज पर प्रॉपर चर्चा होती है, इनका प्रॉपर समाधान निकलता है या फिर नहीं निकलता है, ये अब देखने वाली बात है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया WTO के आने वाले सेशन से संबंधित। अब फाइनली होगा क्या, इस सेशन में क्या आउटकम निकलती है वो तो देखो जब ये सेशन होगा तभी हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए सेशन से पहले ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। अब लास्ट में हम केस स्टडीज से संबंधित कुछ बेसिक्स डिस्कस कर लेते हैं जो वैसे हम हमको कल डिस्कस करना था लेकिन जिन्हें हम कल नहीं डिस्कस कर सके थे। देखो, पिछले लेक्चर्स में हम केस स्टडी के बेसिक्स डिस्कस कर चुके हैं। हम ये भी डिस्कस कर चुके हैं कि केस स्टडी के आंसर का फ्रेमवर्क कैसे होना चाहिए। अब इस लेक्चर में हम ये डिस्कस करेंगे कैसे जो अलग-अलग अप्रोचेज हैं, जैसे utilitarian approach, right approach, rights approach, justice approach, कैसे इन सब अप्रोचेज को हम लगा सकते हैं केस स्टडी में। मतलब इन अप्रोचेज की सहायता से कैसे हम वेरियस डायमेंशंस ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यूटिलिटेरियन अप्रोच की। देखो, ना सिर्फ यूटिलिटेरियन अप्रोच बल्कि बाकी सभी जो अप्रोचेज हैं वो भी हम दो बार डिस्कस कर चुके हैं। तो इस बार आप बताइए कि यूटिलिटेरियन अप्रोच में हमने क्या डिस्कस किया था। देखो, आपको याद आ गया होगा, यूटिलिटेरियन अप्रोच फोकस करती है greatest happiness of greatest number पर। मतलब वो स्टेप लिया जाए जब भी आप डायलेमा में हो या फिर कंफ्यूज हो, तो वो स्टेप लिया जाए जिससे सबसे ज़्यादा फायदा हो, यानी सबसे ज़्यादा अच्छाई हो और कम से कम नुकसान हो। ऐसे ऑप्शन का आप चुनाव कीजिए। अगर कैसे अप्लाई आप करोगे तो देखो हर एक ऑप्शन को आप एनालाइज करो शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से और लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से कि इस स्टेप का लॉन्ग टर्म में क्या इंपैक्ट पड़ेगा। जब भी देखो आपको ऑप्शंस एनालाइज करने हो ना, तो आप ना सिर्फ शॉर्ट टर्म में देखो, जैसे चीटिंग का मान लीजिए, चीटिंग को करके देखो कोई स्टूडेंट शॉर्ट टर्म में तो पास हो जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में उसे नुकसान होगा, लॉन्ग टर्म में वो काबिल नहीं बनेगा। तो इस प्रकार से हम यूटिलिटेरियन अप्रोच अप्लाई कर सकते हैं किसी भी केस में। आपको ये भी देखना है यूटिलिटेरियन अप्रोच अपनाते वक्त कि जो ये स्टेप लिया जा रहा है इससे प्रेसिडेंट क्या सेट हो रहा है, मतलब कैसा एग्जाम्पल सेट हो रहा है।
मान लीजिए ऐसा कोई ऑप्शन है कि आप थोड़ी सी इंफॉर्मेशन को मैनिपुलेट कर लोगे अपने आप को बचाने के लिए, या फिर ये छोड़िए, आप वो एग्जाम्पल देखिए कि आपके पास कोई बूढ़ा व्यक्ति आया है, आपको लगता है कि वो पोटेंशियल बेनिफिशरी है लेकिन कागज ना होने की वजह से उसे स्कीम का लाभ नहीं मिल पा रहा है, तो क्या आप उसे स्कीम का लाभ दे दोगे बिना पेपर्स के? नहीं। क्यों? क्योंकि बात यह है कि एग्जाम्पल क्या सेट किया जा रहा है, क्या हम बिना पेपर्स के स्कीम का लाभ दे सकते हैं? अगर देखो ये एग्जाम्पल सेट होगा तो फिर तो स्कीम में करप्शन, धांधलेबाजी, ये सब चीजें स्टार्ट हो जाएंगी ना। तो ऐसे आप यूटिलिटेरियन अप्रोच अपनाइए, आप ऑप्शन को लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देखिए, शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से देखिए, ये भी देखिए क्या एग्जाम्पल सेट हो रहा है। इसके बाद आती है दूसरी approach, rights approach. Rights approach देखो ये कहती है कि आप उस ऑप्शन का चुनाव कीजिए जिससे जो सभी स्टेक होल्डर्स हैं उनके राइट्स सबसे ज़्यादा अच्छे ढंग से इंश्योर होते हों। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आप एक कंपनी के सीईओ हो जिसमें यह दावा किया जाता है कि ये जो प्रोडक्ट है इससे जो छोटे बच्चे हैं जिनकी एज दो साल से कम है उनकी हेल्थ ज़्यादा अच्छे से इंश्योर होगी क्योंकि इसमें शुगर नहीं है। बट देखो असल में ये बात सच नहीं है। आप की कंपनी ऐसा दावा कर रही है ताकि आपके उस प्रोडक्ट को और ज़्यादा पॉपुलर और ज़्यादा प्रॉफिटेबल बनाया जा सके। तो देखो इस केस में, इस सिचुएशन में जो बच्चों का राइट्स है, राइट टू हेल्थ, वो वायलेट हो रहा है ना। तो अगर इस चीज को, इस सिचुएशन को क्रिटिसाइज करना हो तो आप राइट्स अप्रोच की सहायता से कर सकते हो कि बच्चों का जो राइट टू हेल्थ है वो वायलेट हो रहा है। ऐसे देखो universal declaration of human rights जो हैं, इस डिक्लेरेशन में काफ़ी सारे राइट्स रिकॉग्नाइज किए हुए हैं। इवन हमारे संविधान में भी बहुत सारे फंडामेंटल राइट्स हैं, आप उनके बारे में लिख सकते हो। अदरवाइज आप इस यूनिवर्सल डिक्लेरेशन में जो भी राइट्स हैं, right to self determination, right to liberty, right to due process of law, right to freedom of speech and expression, right to freedom of movement, right freedom, right to freedom of religion, right to freedom of expression, right to peacefully assembly, right to equality, freedom to form association और द यूनियंस, ऐसे तीस हैं। आप एक बार इन पर नज़र डाल लीजिए और उसके बाद जब भी केस स्टडी में आपको लगता हो कि हाँ किसी स्टेक होल्डर के राइट इन्वॉल्व हैं, तो आप फिर उस स्टेक होल्डर के राइट के बारे में लिखिए। इस प्रकार से आप और ज़्यादा डायमेंशन ऐड कर सकते हो और किसी ऑप्शन को जस्टिफाई कर सकते हो, यानी मेरिट गिनवा सकते हो, और किसी ऑप्शन की डीमेरिट भी गिनवा सकते हो इस राइट्स अप्रोच की सहायता से। इवन आप इन सभी राइट्स पर भी एक नज़र डाल लीजिए।
स्लाइड ये वीडियो को पॉज करके एक बार ये सारे राइट्स आप पढ़ लीजिए। इसके बाद बारी आती है तीसरी अप्रोच की, जो कि है जस्टिस अप्रोच। जस्टिस का मतलब क्या होता है आप बताइए, जस्टिस का क्या मतलब है? देखो जस्टिस के काफ़ी सारे मतलब निकलते हैं। वैसे जस्टिस का जो सिंपल मतलब होता है कि रिसोर्सेज का फेयर एलोकेशन होना चाहिए, या फिर एरिस्टोटल के कंसेप्ट में जो जैसा करता है उसको उसका फल मिलना चाहिए। इस प्रकार से जस्टिस के काफ़ी सारी डेफिनेशंस हैं। ये जो तीन चार फेमस डेफिनेशन है जस्टिस की, आप वो देख लीजिए। जस्टिस is सच बोलना और किसी का नुकसान ना करना। जस्टिस is लोगों को इक्वल सर्कमस्टांसेस में इक्वली ट्रीट करना और अनइक्वल सर्कमस्टांसेस में अनइक्वली ट्रीट करना। जैसे मान लीजिए आपके भी मार्क्स आए हैं सेम और किसी दूसरे कैंडिडेट के भी सेम मार्क्स आए हैं, दोनों एक ही कैटेगरी में हैं, तो उनको इक्वली ट्रीट किया जाएगा। वो बात अलग है अगर यूपीएससी का कोई क्राइटेरिया है रिजर्वेशन संबंधित, फिर उसके पीछे एक लंबी डिबेट है ना कि इन लोगों के पूर्वजों ने पास्ट में काफ़ी डिस्क्रिमिनेशन का सामना किया था और उस डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करने के लिए ये रिजर्वेशन सिस्टम है। लेकिन आप सिंपल एक ही कैटेगरी में देखिए कि दोनों के सेम मार्क्स हैं, सेम ही नाम है, सब कुछ सेम है, तो दोनों को सिंपल ही ट्रीट किया जाएगा। <laughs> वैसे इसका और ज़्यादा आपके मन में एक क्वेश्चन आया होगा कि यूपीएससी के काफ़ी सारे क्राइटेरिया होते हैं, अगर दोनों के सेम मार्क्स हैं तो मेरिट लिस्ट में जिसकी डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा होती है उसको प्रायोरिटी दी जाती है, या फिर अल्फ़ाबेट वाइज जो रैंकिंग है वो इस्टाब्लिश कर दी जाती है। वो अपने रूल्स हैं यूपीएससी के। अगर रूल्स ना हो तो सेम सर्कमस्टांसेस में सेम ही ट्रीट किया जाएगा, किसी के साथ गलत व्यवहार नहीं किया जाएगा। जैसे कानून का एग्जाम्पल लीजिए आप, ये मार्क्स छोड़िए, मार्क्स में काफ़ी सारी दूसरी डिबेट्स आ जाती हैं। जैसे देखो सेम सर्कमस्टांसेस हो, सब कुछ सेम हो, तो सेम ऑफेंस के लिए उतनी ही सज़ा मिलेगी। ऐसा नहीं कि किसी ने मर्डर किया है तो उसको एक साल की सज़ा मिल जाए और किसी ने मर्डर किया है तो उसको फिर उम्र कैद हो जाए या फिर फांसी हो जाए, ऐसा नहीं। सेम सर्कमस्टांसेस में सबको इक्वली ट्रीट किया जाएगा और अनइक्वल सर्कमस्टांसेस में अनइक्वली ट्रीट किया जाएगा। ये भी जस्टिस की एक आप कह सकते हो डेफिनेशन है। नेक्स्ट डेफिनेशन जस्टिस की ये है, दोस्तों को अच्छा करना, दोस्तों के लिए अच्छा करना और दुश्मनों के लिए बुरा करना, यानी टिट फॉर टैट अप्रोच, जैसे को तैसा अप्रोच, जो आपके लिए जो जैसा करे आप भी उसके लिए वैसा ही करो। सबसे लास्ट में justice is the interest of strong. हालांकि इस डेफिनेशन पे तो देखो काफ़ी विवाद उठते हैं, काफ़ी क्रिटिसिज्म भी होता है। अगर देखो पावरफुल लोगों की चलेगी, अगर ये जस्टिस है तो फिर तो जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनका तो नुकसान ही होगा ना सोसाइटी में। तो ऊपर वाली आप तीन डेफिनेशन जो हैं वो इस्तेमाल कर सकते हो जब आप जस्टिस अप्रोच की डायमेंशन डालो केस स्टडीज में। इसके बाद नेक्स्ट है common good approach. Common good approach में क्या होता है, जब आपके सामने ऑप्शंस हों और कॉमन गुड अप्रोच को अपनाना हो तो आप देखो, ये देखिए ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिससे पूरी कम्युनिटी को फायदा हो, ना कि सिर्फ कम्युनिटी के कुछ मेंबर्स को। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए दो सिटीज़ हैं ए से बी, ए से बी के बीच में एक शॉर्टकट रोड बनता है जिससे हजारों लाखों लोगों को फायदा होगा उस शॉर्टकट रोड से और पैसों की भी बहुत बचत होगी। लेकिन अब बीच में दो तीन लोगों की ज़मीन है जो कि दे नहीं रहे हैं वो। अब यहाँ पे देखो दो तीन लोगों की जो ज़मीन है वो एक्वायर की जा सकती है सरकार के द्वारा, क्योंकि, क्योंकि इससे पूरी कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, सिर्फ इन दो तीन परिवारों को छोड़कर जो कि अपनी जो ज़मीन है वो नहीं देना चाहते। तो ये है कॉमन गुड अप्रोच। ये देखा जाए कि कौन से ऑप्शन से पूरी कम्युनिटी को फायदा हो, ना सिर्फ कुछ मेंबर्स को। जैसे पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम है, public private health care system में देखो सिर्फ अमीर लोग एक्सेस कर सकते हैं, कुछ ही लोगों को फायदा होता है, लेकिन पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम जो कि सरकार का होता है वो सबके द्वारा एक्सेस किया जा सकता है, इससे सबको फायदा होता है। इसके बाद नेक्स्ट है वर्च्यू अप्रोच। वर्च्यू अप्रोच में देखो ये देखा जाता है जो भी पर्सन एक्शन परफॉर्म कर रहा है उसके वर्च्यूज कैसे हैं, क्या जो बंदा एक्शन परफॉर्म कर रहा है क्या वो पैसा पर्सन है या फिर बनना चाहता है। अब कोई बोले कि भाई मैं तो इंटीग्रिटी वाला पर्सन हूं, लेकिन जो एक्शन परफॉर्म कर रहा है उससे इंटीग्रिटी कॉम्प्रोमाइज कर, हो रही हो तो कैसे काम चलेगा? ये चीज तो वर्च्यू अप्रोच के अगेंस्ट हो जाएगी ना। तो इस अप्रोच की सहायता से जब हम ऑप्शंस को इवेल्युएट करेंगे या फिर सिचुएशन को इवेल्युएट करेंगे तो हम वो पर्सन या फिर वो ऑर्गेनाइजेशन जो एक्शन को परफॉर्म कर रही है या फिर कर रहा है उसके वर्च्यूज पे फोकस करेंगे, उसके गुणों पर फोकस करेंगे। अब आपके मन में आया होगा कि कौन से गुणों पे फोकस करेंगे, तो देखो ये कुछ एग्जाम्पल हैं जिन गुणों पे हम फोकस करेंगे, जैसे empathy, compassion, dedication, commitment, objectivity, tolerance, impartiality, fortitude, prudence, temperance, justice, charity, optimism, generosity, altruism, selflessness, fraternity, loyalty, excellence, honesty, creativity, leadership, decency, faithfulness, integrity, openness, truthfulness, efficiency, economy, effectiveness. इन कीवर्ड्स को आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए अपने आंसर्स में। एग्जामिनर इसी टाइप के कीवर्ड्स ढूंढता है, तो आप एक लिस्ट बना सकते हो। तो ये है वर्च्यू अप्रोच। इसके बाद नेक्स्ट है गांधी जी का तालिस्मान। इसमें क्या है, देखो जब भी आप दो चीज़ों को लेकर कंफ्यूज हो, आपको लाइफ में कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना हो, तो आप उस पर्सन की शक्ल याद कीजिए जो अभी तक आपने लाइफ में जो पर्सन देखा है वो उसमें सबसे गरीब है, यानी पुअरेस्ट है या और वीकेस्ट है। आप उस पर्सन के फेस को याद कीजिए। फॉर एग्जांपल आपने कोई रिक्शा वाला देखा है जो बहुत ही ज़्यादा गरीब है और रिक्शा चलाने में भी कमज़ोर लग रहा है, तो फिर आप उस पर्सन की शक्ल याद कीजिए और ये सोचिए कि जो मैं डिसीजन ले पा रहा हूँ इससे क्या उस पर्सन को कोई फ़ायदा होगा, क्या उसको कुछ मिलेगा मेरे इस डिसीजन से, क्या मेरे इस डिसीजन से वो पर्सन अपनी लाइफ पर कंट्रोल इस्टाब्लिश कर पाएगा या फिर अपनी डेस्टिनी पर कंट्रोल इस्टाब्लिश कर पाएगा। दूसरे वर्ड्स में अगर हम कहें तो क्या इससे वो लोग जो भूखे हैं उनके लिए स्वराज इस्टाब्लिश हो पाएगा। जब देखो आप ये सब चीज़ें सोचोगे तो आसानी से डिसाइड कर सकोगे जिन जिन चीज़ों को लेके भी आप कंफ्यूज हो। इसके बाद नेक्स्ट अप्रोच है कांत की कैटेगोरिकल इंपरेटिव। इस अप्रोच में देखो क्या होता है, मान लीजिए आप कोई ऑप्शन इवेल्युएट कर रहे हो, कोई डिसीजन आपको लेना है, तो आप ये देखिए कि बार बार जो जो डिसीजन, जो काम आप कर रहे हो, अगर वो काम सभी लोग करेंगे तो फिर उससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। जैसे मान लीजिए आप करप्शन कर रहे हो, अब सभी करप्शन करने लगे, ये एक एग्जाम्पल सेट हो जाए तो फिर इसका क्या इंपैक्ट होगा। इस प्रकार से आप कांत की कैटेगोरिकल इंपरेटिव अपनाओ। ये प्रिंसिपल का नाम है principle of consistency. What if everyone did this, अगर सबने ये काम किया होता तो क्या होता। उसके बाद नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ रिस्पेक्ट। किसी भी ह्यूमन बीइंग को देखो आप एज ए मीन इस्तेमाल ना करो, मतलब अपना पर्पज सिद्ध करने के लिए किसी इंडिविजुअल का, किसी ह्यूमन बीइंग को आप इस्तेमाल ना करो। ह्यूमन बीइंग अपने आप में एंड है, वो किसी बड़े पर्पज को सर्व करने के लिए मीन नहीं है। ये मतलब है प्रिंसिपल ऑफ रिस्पेक्ट का। तो ये दो चीजें आती हैं कांत की कैटेगोरिकल इंपरेटिव में, इनका आप इस्तेमाल कीजिए केस स्टडी के आंसर में डायमेंशन ऐड करने के लिए। नेक्स्ट है प्रोफेशनल एथिक्स। प्रोफेशनल एथिक्स जैसे देखो हर एक प्रोफेशन में एथिक्स होते हैं, जैसे वकीलों के लिए अलग से प्रोफेशनल एथिक्स हैं और डॉक्टर्स के लिए अलग से प्रोफेशनल एथिक्स हैं। फॉर एग्जाम्पल चाहे कोई आतंकवादी हो, घायल का इलाज करना डॉक्टर का काम है, डॉक्टर मना नहीं कर सकता कि ये आतंकवादी है इसका इलाज मैं नहीं करूंगा। तो इन प्रोफेशनल एथिक्स को फॉलो किया जाए, प्रोफेशनल एथिक्स के आधार पर सिचुएशन को एनालाइज किया जाए, ऑप्शंस को इवेल्युएट किया जाए। नेक्स्ट है नेशनल इंटरेस्ट अप्रोच। कोई भी सिचुएशन को एनालाइज करते वक्त या फिर ऑप्शंस को इवेल्युएट करते वक्त नेशनल इंटरेस्ट को जरूर ध्यान में रखा जाए। जैसे देखो आर्मी वाली केस स्टडी थी, आर्मी वाली केस स्टडी में जवानों का मनोबल डाउन हो रहा है, इससे नेशनल इंटरेस्ट जो है उस पर इंपैक्ट पड़ सकता है ना, नेशनल इंटरेस्ट कॉम्प्रोमाइज हो सकता है। तो नेशनल इंटरेस्ट के आधार पर भी आप सिचुएशन को एनालाइज कीजिए।
तो ये सारी एथिकल अप्रोचेज हमने डिस्कस की जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हो अपने आंसर्स में। अब लास्ट में हम एक एग्जाम्पल भी देख सकते हैं कैसे इन अप्रोचेज का इस्तेमाल किया जा सकता है। एग्जाम्पल देखो ये है कि ब्रांड मैनेजर को मार्केटिंग टीम एक आइडिया प्रपोज करती है कि आपके तीन ब्रांड्स के लिए ये दावा किया जा सकता है एडवर्टाइजमेंट्स में कि आपके प्रोडक्ट में यानी सीरियल में लेस शुगर है, कम शुगर है, 75% कम शुगर है as comparison to other products. इससे पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे आपके प्रोडक्ट की तरफ और सेल जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि पेरेंट्स अक्सर चिंतित रहते हैं कि हमारे बच्चों का वेट ना बढ़ जाए और पेरेंट इस सीरियल को ज़रूर खरीदेंगे। वैसे देखो सच्चाई ये है कि जो कार्बोहाइड्रेट कंटेंट जो है लेस शुगर प्रोडक्ट का वो सेम ही है जितना कि हायर शुगर वर्जन में है। सिर्फ एक कटोरे में 10% कम कैलोरीज होंगी, 10% नहीं 10 कम कैलोरीज होंगी ज़्यादा से ज़्यादा। सो ओवरऑल वेट लॉस का कोई एडवांटेज देता नहीं है ये लेस शुगर वाला प्रोडक्ट। समझ गए? मतलब हायर शुगर वाले जो प्रोडक्ट हैं ऑलमोस्ट उतनी ही कैलोरीज हैं, सिर्फ 10 कम कैलोरीज मानिए मानिए और इतना कुछ खास फायदा है नहीं। लेकिन अगर एडवर्टाइजमेंट में ये बोला जाता है कि लेस शुगर है तो फायदा काफी ज्यादा हो सकता है। ब्रांड मैनेजर को जब ये आइडिया प्रेजेंट किया जाता है मार्केटिंग टीम के द्वारा, जो इमीडिएट रिएक्शन होता है ब्रांड मैनेजर का वो यही होता है, अरे ये मार्केटिंग कैंपेन तो अनएथिकल हो जाएगा ना, क्योंकि वेट लॉस तो होगा नहीं इससे। तो ऐसी सिचुएशन में आपको ये बताना है इस केस स्टडी में कौन से एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व हैं, कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं, उनको इवेल्युएट करना है और कैसे ब्रांड मैनेजर को इस सिचुएशन में रिएक्ट करना चाहिए। तो देखो इस केस में देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो डायलेमा जो काफ़ी केस स्टडीज में इमर्ज होकर आता है वो यही है, प्रॉफिट वर्सेस एथिक्स। दूसरे इश्यूज ये सब इन्वॉल्व हैं, profit of company versus health of children, empathy and compassion towards children, justice to concerned entities, motivation of marketing system, marketing team, सबसे लास्ट में है trust between people and company. तो पिछली बार जो हमने फ्रेमवर्क डिस्कस किया था उस फ्रेमवर्क की सहायता से ये सब एथिकल इश्यूज आप लिख सकते हो। उसके बाद स्टेक होल्डर्स कौन कौन इन्वॉल्व हैं इस केस स्टडी में, marketing team, brand manager, children, cereal company and its employees, parents और सोसाइटी एट लार्ज। ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल हो सकते हैं। अब आप यहां पे अप्रोचेज लगाइए।
सबसे पहले है यूटिलिटी टेस्ट। अगर देखो वो इस कैंपेन का इस्तेमाल करते हैं तो प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि कंपनी को फ़ायदा होगा। शॉर्ट टर्म में सेल्स जो हैं वो इंक्रीज हो जाएंगी और प्रॉफिट भी इंक्रीज हो जाएगा, मार्केटिंग टीम को रिवार्ड मिलेगा, उन्होंने इतना अच्छा आइडिया सजेस्ट किया। पेरेंट्स भी हैप्पी होंगे क्योंकि उन्हें ये लगेगा कि उनके बच्चे जो हैं वो हेल्दी प्रोडक्ट कंज्यूम कर रहे हैं और बच्चे भी अपने फेवरेट ब्रांड को कंज्यूम करना जारी रखेंगे। लेकिन ये सब शॉर्ट टर्म में है, लॉन्ग टर्म में क्या होगा, बच्चे देखो वेट गेन कर लेंगे, पेरेंट्स और जो प्रेस है आखिरकार उनको बाद में पता चल ही जाएगा कि कैलोरीज का जो कंजम्पशन है वो तो कम हुआ नहीं है। बाद में फिर जब ये सारी बातें प्रेस में आएंगी, पेरेंट्स को पता लगेंगी, तो कंपनी की जो रेपुटेशन है वो ख़राब हो जाएगी और सोसाइटी को भी कीमत चुकानी पड़ेगी। अगर देखो बच्चे ठीक से काम नहीं करेंगे, वेट बढ़ जाएगा, तो फिर हेल्थ पर ज़्यादा खर्चा आएगा और ह्यूमन रिसोर्सेज का भी वेस्टेज होगा और उनका जो बचपन है वो मोटापे में बीत जाएगा। तो इस प्रकार की धोखे देने वाली टेक्निक्स का इस्तेमाल करने से एक गलत प्रेसिडेंट भी सेट हो जाएगा। और अगर देखो ये कैंपेन कंपनी के द्वारा नहीं किया जाता है तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है कंपनी को एक नई मार्केटिंग स्ट्रेटेजी डेवलप करनी पड़े और जो मार्केटिंग टीम है हो सकता है थोड़ी सी डिसअपॉइंट हो जाए और पेरेंट्स जो हैं वो भी हेल्दियर ब्रेकफास्ट का जो ऑप्शन है वो ढूंढना जारी रखेंगे, बच्चे भी डिसअपॉइंट रहेंगे, लेकिन लॉन्गर रन में बच्चे हेल्दियर रहेंगे, सोसाइटी पे कॉस्ट भी कम पड़ेगी, ब्रांड रेपुटेशन बरकरार रहेगी। तो फिर देखो इस कैंपेन को ना परफॉर्म करना इससे ज़्यादा फायदे हो रहे हैं एज कंपेरिजन टू कैंपेन को परफॉर्म करना। और यूटिलिटेरियन टेस्ट में था भी तो यही ना कि ऑप्शन को आप दोनों पर्सपेक्टिव से देखिए, शॉर्टर टर्म में भी और लॉन्गर टर्म में भी। तो हमने शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से भी देखा, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी देखा, और अंत में हमें यह पता लगता है कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव ज़्यादा अच्छा है, इसलिए इस मार्केटिंग जो कैंपेन है इसको नहीं परफॉर्म करना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है राइट्स अप्रोच। राइट्स में तो हम राइट्स देखा करते हैं जो भी स्टेक होल्डर इन्वॉल्व हैं उनके। अब देखो चीटिंग करना ये तो कोई राइट नहीं है ना, लेकिन बच्चों का राइट जरूर है, राइट टू हेल्थ। तो देखो वेट गेन जो होगा अगर बच्चों का गलत झांसे में रह के कि हाँ इस प्रोडक्ट से फायदा होगा, तो फिर इससे तो बच्चों का जो राइट टू हेल्थ है वो वायलेट हो रहा है, और राइट टू हेल्थ जो है वो वायलेट हो रहा है, मतलब right to life and liberty जो है वो भी वायलेट हो रहा है, क्योंकि राइट टू हेल्थ आता है राइट टू लाइफ के अंतर्गत। ब्रांड मैनेजर वैसे कह सकता है कि लेस शुगर जो कैंपेन है वो पेरेंट्स के राइट को भी वायलेट करता है, क्योंकि देखो पेरेंट्स के पास भी पूरा पूरा राइट है, राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन का, कि वो अपनी मर्जी से चुनाव कर सके कौन सा जो ऑप्शन है वैल्यू के हिसाब से उनके लिए उपयुक्त है। लेकिन अगर देखो गलत मार्केटिंग की जाती है तो फिर पेरेंट्स ठीक ढंग से चुनाव नहीं कर सकेंगे ना कि उनके बच्चों के लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा है।
इसके अतिरिक्त कंपनी का भी राइट है, जो इन्वेस्टमेंट उनके अंदर आई है या फिर उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट की है उससे वो प्रॉफिट गेन करें और इसमें कुछ भी इलीगल नहीं है। तो विभिन्न स्टेक होल्डर्स के राइट्स आप लिख सकते हो राइट्स अप्रोच में। इसके बाद नेक्स्ट है करेक्टर और वर्च्यू टेस्ट। इसमें क्या देखा करते थे याद कीजिए, वर्च्यू टेस्ट में हम ये देखा करते थे जो भी पर्सन एक्शन परफॉर्म कर रहा है वो किस टाइप का पर्सन है, उसमें वर्च्यूज कैसे हैं, और जिस टाइप का वो पर्सन है या फिर जिस जिस टाइप का वो पर्सन बनना चाहता है, क्या वो चीज सार्थक सिद्ध होगी एक्शन परफॉर्म करने से। ऐसा नहीं ना कि कोई बोले कि मैं तो इंटीग्रिटी वाला पर्सन हूं लेकिन एक्शन जो परफॉर्म कर रहा है उसमें इंटीग्रिटी कहीं दिखे ना, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो इसी चीज को आप कंपनी के पर्सपेक्टिव से देखिए, अगर कंपनी ऐसा करेगी तो कंपनी की जो रेपुटेशन है या फिर जैसा कंपनी के पास विजन है उसके हिसाब से ये मार्केटिंग कैंपेन होगा या फिर नहीं होगा। अगर कंपनी का मिशन स्टेटमेंट देखो ये है कि हमारे सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो हमने रिस्पॉन्सिबली मार्केट किए हैं या फिर करेंगे, और हमारे जो एम्प्लॉइज हैं उनका एम है एथिकल बिहेवियर और सस्टेनेबल रिजल्ट्स हैं, लेकिन लेस शुगर कैंपेन तो फिर कंपनी की इन विजन से, इन कमिटमेंट्स पे खरा नहीं उतरता है, तो इसका मतलब तो वर्च्यू टेस्ट पर भी ये मार्केटिंग कैंपेन जो है वो फेल हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, नहीं ये वही है करेक्टर और वर्च्यू टेस्ट। बस इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन किया हुआ है कि कंपनी की स्टेटमेंट अगर मान लो ऐसी हो, कंपनी ने अपनी मिशन स्टेटमेंट में ये बोला हुआ है कि हमारी कंपनी की सक्सेस डिपेंड करती है कस्टमर्स के ट्रस्ट को गेन करने पर, तो सिर्फ इस कैंपेन को क्रिएटिव बनाने पे अगर फोकस किया जाता है तो रेवेन्यू तो इससे जनरेट हो जाएगा शॉर्ट टर्म में, लेकिन लॉन्ग टर्म में जो मिशन स्टेटमेंट है वो फुलफिल नहीं हो पाएगी और कंपनी का जो करेक्टर है वो इससे सिद्ध नहीं होता है। तो ये सारी बातें आप बोल सकते हो। कई बार आपको मेरिट्स एंड डीमेरिट्स भी तो लिखनी होती है ना, तब हम ये सारी बातें लिख सकते हैं। अगर देखो कंक्लूड करें तो इस वीडियो में अभी तक हमने समझा कि अगर हमें अच्छे एथिकल डिसीजंस लेने हैं तो हमें एथिकल इश्यूज की समझ होनी चाहिए, ताकि उस समझ की सहायता से हम एक्सप्लोर कर सकें कि जो हम डिसीजन लेने जा रही हैं उसके एथिकल एस्पेक्ट्स क्या हैं, और ये पता लगा सकें कि डिसीजन लेना कैसे एथिकली राइट है, मतलब एथिकली है, और कैसे अनएथिकल है। बस सिंपल सी बात है कि इन सभी अप्रोचेस का हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आंसर को और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए, अपने आर्ग्यूमेंट्स को जस्टिफाई करने के लिए, और जो ऑप्शन हमने चुनाव नहीं किए हैं बताने के लिए कि हाँ हमने इन ऑप्शंस का चुनाव क्यों नहीं किया है, हमारी चॉइस को जस्टिफाई करने के लिए। जब देखो आप रेगुलर इन अप्रोचेस का इस्तेमाल करोगे तो आप और भी ज़्यादा सक्षम हो जाओगे इन अप्रोचेस को इस्तेमाल करने में। तो इस प्रकार से देखो हमने विभिन्न एथिकल अप्रोचेस के बारे में ब्रीफ में डिस्कस किया। अब लास्ट में देखो केस स्टडीज़ को वैसे डिवाइड कर लेते हैं सेक्टर्स के आधार पर, जैसे पब्लिक सेक्टर से संबंधित केस स्टडीज़ पूछ ली जाती हैं, प्राइवेट सेक्टर से संबंधित पूछ ली जाती हैं। तो अलग अलग सेक्टर्स के आधार पर, मतलब अलग अलग टाइप्स में कौन कौन से मुख्य इश्यूज देखने को मिलते हैं उनको भी एक बार आप देख लीजिए ताकि पहले से प्रिपेयर रह सको। देखो पब्लिक सेक्टर एथिक्स पर आधारित जो केस स्टडीज़ होती हैं उनमें आमतौर पर ये इश्यूज होते हैं, लीगैलिटी एंड रैशनैलिटी, मतलब कानून के हिसाब से चलना होता है या फिर कानून के बाहर की बात होती है, responsibility and accountability, work commitment, excellence, fusion. Fusion मतलब इंडिविजुअल गोल्स और ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स में फ्यूजन होना चाहिए। मतलब कोई डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर देखो अगर अपनी प्रमोशन पाने के लिए काम करता है तो वो पूरा इंटरेस्ट के लिए काम नहीं कर पाएगा, वो सिर्फ दिखाने के लिए काम करेगा। तो वास्तव में स्कीम को सफल बनाना है, यही डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का एम होना चाहिए, ना कि सेल्फ प्रमोशन। उसके बाद रिस्पॉन्सिवनेस है, ये तो देखो सरकारी डिपार्टमेंट्स में काफ़ी दिक्कत होती है। आमतौर पर यह शिकायत रहती है कि सरकारी जो डिपार्टमेंट्स हैं वो रिस्पॉन्सिव नहीं रहते। बैंक से लेके कोई भी डिपार्टमेंट हो, ये आरोप लगता रहता है कि सरकारी जो कर्मचारी है वो उनका एटीट्यूड बेरुखा होता है, वो ठीक से रिप्लाई नहीं करते, अगर कोई रिक्वेस्ट मांगी जाती है तो रिप्लाई नहीं करते। Utilitarianism, compassion, national interest, justice, transparency, integrity, uniformity, ये सब इश्यूज आते हैं पब्लिक सेक्टर में। और सिविल सर्वेंट को इन सभी इश्यूज को ध्यान में रखना चाहिए, इन सब वैल्यूज को ध्यान में रखना चाहिए एक्शन लेते वक्त, अपनी ड्यूटी परफॉर्म करते वक्त। मैं फिर से बोलता हूं, सिविल सर्वेंट को इन सभी वैल्यूज को ध्यान में रखना चाहिए अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करते वक्त, और बार-बार आप इन वैल्यूज को कोट भी कीजिएगा जब पब्लिक सेक्टर से संबंधित कोई केस स्टडी आती है। और भी वैल्यूज की बात करें जैसे benevolence, collegiality, courage, dedication, faithfulness, representativeness, truthfulness, selflessness, loyalty, privacy, constitutionalism, tolerance, sincerity, optimism, openness, lawfulness, ये सब वैल्यूज भी आप लिख सकते हो। देखो ये सारी जो वैल्यूज हैं वो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और एक का वायलेशन होता है तो फिर दूसरी वैल्यूज का भी वायलेशन होता है। ओवरऑल एम जो ये है, पब्लिक सेक्टर से संबंधित केस स्टडी आती है, ओवरऑल ऑब्जेक्टिव, ओवरऑल एम ये होता है गुड गवर्नेंस को इंश्योर करना। एथिकल डायलेमास कौन से आते हैं अगर आप सिविल सर्वेंट हो और पब्लिक सेक्टर में काम कर रहे हो?
Integrity versus personal and social wellbeing का एथिकल डायलेमा का सामना करना पड़ता है। ट्रूथ वर्सेस लॉयल्टी, जो विसल ब्लोअर का एग्जाम्पल है ना, याद कीजिए कि क्या करें, ऑर्गेनाइजेशन के प्रति लॉयल्टी शो करें, जो गलत हो रहा है उसे छुपा लें, या फिर ट्रूथ को उजागर करें। जस्टिस वर्सेस मर्सी, अपराधी हैं, अपराध किया है, लेकिन अपराधी के घर में कोई कुछ नहीं है, मतलब पूरी तरह से फैमिली अपराधी के ऊपर डिपेंडेंट है, क्या किया जाए, क्या मर्सी शो की जाए या फिर जस्टिस इंश्योर किया जाए, ये एथिकल डायलेमा होता है। Rule of law versus empathy and compassion, discipline versus empathy, सबसे लास्ट में personal interest versus public interest. देखो, आप अपने परिवार वालों को ठेका देते हो तो पर्सनल इंटरेस्ट तो इससे सर्व हो जाएगा, लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट सर्व नहीं होगा ना। तो ये एथिकल डायलेमाज का सामना पब्लिक सर्वेंट्स करते हैं। इसके बाद प्राइवेट सेक्टर की बात करें, प्राइवेट सेक्टर में देखो एम्प्लॉइज ये सब इश्यूज फेस करते हैं, responsibility and accountability, transparency and disclosure, integrity, loyalty and honesty, statutory and legal obedience, responsiveness, quality of products and services, और सबसे लास्ट में एक्सीलेंस। एथिकल डायलेमास का सामना क्या करते हैं प्राइवेट सेक्टर के employees? Integrity versus wellbeing, professionalism versus wellbeing, economy versus ecology. और मोस्ट कॉमन एथिकल डायलेमा का सामना जो प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉइज करते हैं वो है एथिक्स वर्सेस प्रॉफिटेबिलिटी। जैसे वो लेस शुगर वाला एग्जांपल हमने डिस्कस किया, एक तरफ कंपनी का प्रॉफिट, दूसरी तरफ एथिक्स। इसके बाद एनजीओज में एथिक्स की हम बात करें, आज के समय में देखो गवर्नेंस में एनजीओज इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं और कुछ केस स्टडीज ऐसी पूछी जाती हैं जहां पे एनजीओज कुछ टास्क परफॉर्म कर नहीं रहे हैं, मतलब सिर्फ नाम नाम के लिए एनजीओ बना दिया और एनजीओ में काफ़ी धांधलेबाजी होती है। तो एनजीओज के कुछ कंसर्न्स इस प्रकार से हैं, ट्रांसपेरेंसी की कमी, integrity, responsiveness, equality, dedication, justice, honesty, accountability, empathy and compassion और सबसे लास्ट में करेज। इसके बाद सोसाइटी से संबंधित केस स्टडीज कई बार पूछ लेती हैं, भाई सोसाइटी में दिक्कत है, जैसे जो गांव वाले हैं वो गर्ल्स को स्कूल नहीं भेज रही हैं, या फिर मिड डे मील स्कीम से संबंधित एग्जाम्पल हमने डिस्कस किया था कि कुक जो है वो सो कॉल्ड दलित कम्युनिटी से है और इस वजह से पेरेंट्स ने अपने बच्चों को स्कूल में भेजना बंद कर दिया है। तो ऐसी केस स्टडीज़ को कैसे टैकल किया जाए, इसमें देखो एटीट्यूड को चेंज करना होता है। तो कुछ जो एथिकल डायलेमाज इन्वॉल्व होते हैं वो इस प्रकार से होते हैं, individual right versus social interest, equality versus equity, criteria for fairness, traditional values versus modern democratic values. देखो ये सब चीज़ें इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर आप पहले से इन डायलेमास के बारे में जानते हो तो केस स्टडी जब आएगी ना किसी सोशल एविल से संबंधित, तो आप फिर इन चीज़ों को लिख सकोगे, सोचना नहीं पड़ेगा आपको, मतलब रेडीमेड ये चीज़ें हो जाएंगी।
इसके बाद लास्ट में है जो आईआर बेस्ड केस स्टडीज़ होती हैं। हमने डिस्कस कर लिया है ये टॉपिक आईआर वाला थ्योरी पार्ट में। तो ये सारे डायलेमाज आते हैं, nationalism versus internationalism, duty towards citizen versus duty towards humanity. अब जैसे देखो, मान लीजिए अभी हमारे देश के पास ड्रग्स हैं कोविड नाइन्टीन की, तो पहले देश के सिटीजन्स को दिए जाएं या फिर जिनको ज़्यादा ज़रूरत है कहीं अफ्रीका में उनको दिया जाए। तो ये डायलेमा रहता है कि सिटीजन्स के प्रति duty versus duty towards humanity, national interest versus universal values like peace and fraternity, patriotism versus nationalism, patriotism versus empathy towards all humans. आपके लिए एक होमवर्क है, आप बताइए पैट्रियोटिज्म और नेशनलिज्म में क्या डिफरेंस है। देखो सिंपल एडिटोरियल में भी हमने ये डिस्कस किया था, नेशनलिज्म जो है वो थोड़ा सा नैरो कंसेप्ट है, ऐसा बोला जाता है कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा as comparison to patriotism. Patriotism मतलब मुझे मेरे देश से प्यार है, नेशनलिज्म मतलब मेरा देश सबसे अच्छा है। इस लाइन से आप समझ गए होंगे डिफरेंस क्या है। आप अपने देश से प्यार करते हो वो पैट्रियोटिज्म है, लेकिन आप ये बोलते हो मेरा देश सबसे अच्छा है बाकी देश बेकार हैं, तो वो चीज़ें आती हैं नेशनलिज्म में। हालांकि ये डेफिनेशन भी काफ़ी कॉन्टेस्टेड है, इस पर कुछ लोग बोल देते हैं कि ये सही डिफरेंस नहीं है पैट्रियोटिज्म और नेशनलिज्म के बीच में। अब देखो बात वही है कि सोसाइटी से संबंधित जब कई काफ़ी बार केस स्टडीज़ आती है ना, तो उसमें एटीट्यूड चेंज और इमोशनल इंटेलिजेंस इन्वॉल्व होती है। तो इसमें आप फोकस कीजिए कैब कंपोनेंट पे। एटीट्यूड में हमने देखा था तीन कंपोनेंट होते हैं कैब में, कॉग्निटिव, अफेक्टिव और बिहेवियर। तो इन तीन कंपोनेंट्स को चेंज करने पे आप फोकस कीजिए, आप काफी कुछ लिख सकते हो जब आप ये सोच के लिखोगे। मेरा देखो कहने का मतलब ये है, जो आपने थ्योरी पार्ट अच्छे से कवर किया है ना, उस थ्योरी पार्ट का आप अच्छे से इस्तेमाल कीजिए केस स्टडीज में। वो थ्योरी पार्ट सिर्फ थ्योरी में लिखने के लिए नहीं है, क्योंकि सिलेबस में ये बोल रखा है कि इस थ्योरी पार्ट के आधार पर आपसे केस स्टडी पूछी जाएंगी, यानी थ्योरी पार्ट का इस्तेमाल केस स्टडीज में होगा, अच्छे से होगा। ये मत सोचिए कि केस स्टडी का जो पार्ट है वो अलग से है टोटली, नहीं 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 नहीं, जो थ्योरी हमने डिस्कस की है उसका आपको इस्तेमाल करना है केस स्टडीज में। तो इस प्रकार से हमने केस स्टडी से संबंधित कुछ बेसिक लेक्चर्स डिस्कस किए। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.